अपनी कोपी खोलो ओन हाओं पेपर के लिए इंपोर्टेंट एक जी बार बोलूँगा बार बार रिपीट नहीं करूँगा अहां लिखो परस्कोश्चन किने लगेसे बोदेट? अजर जपादने लगेसे बोदेट कुछ समझ नहीं आ रहा क्या बोल ले हो यह दब ना पढ़ने के महाने है आप यहां पर बैठके देखो मैं बोलता हूँ बोलो मेरी तरह अखली को साजी इस एधर अख्री में बज़ो आपके तरह बज़ो बज़ो बताओ चाहिना कहा है सार यहां है बज़ो तुम बताओ रशिया कहा है सार यहां है बज़ो यार मुझे तो आता भी नहीं है तुम बताओ इंडिया कहा है कहा है इंडिया बताओ चाहिना अज़र अज़ो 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 यह तो हमारे पास है तुम का जा रहे हो सार ना आपके लिए पोदल आया था मुझे लगा अज़ो सारे होंगे लेकिन यह सबसे अलग होग कि जब भी मैंने पानी डालूँग मुझे यह तुम्हारी आप बिलाएगा सार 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 अरे इस पार तो बहुत सारे पैन मिल गए अगली साल से किया ही चड़ी मैं बड़े होकर जो भी बढ़ना चाहते हो आज ही सोच लो सार मैं बढ़ाओकर डॉक्टर बनूँगा लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी डॉक्तर बनने के लिए क्या करना पड़ता है नीज एंट्रेंस एक्जाम देना करता है नीज पढ़ाई के चटकर में खेल कुछ सब छोड़ दिया है अरे अब की बारी है रे हमारी जिन ना कोई बारी है समय के बीट गया पता नहीं चला लक्ष्मी चार दिन बाद बेटे का रिजल्ट है इस दिन के लिए उसने बहुत मैनस करी है अब बस बगवान करे उसका नमबर आ जाए अमी पापा जी चिन तमद कर नमबर जरूर आएगा तुम लट्डू बाटने की तयारी करो लक्ष्मी राभी मंजल से कूच कर जाती है बड़े होकर जूब बच्च्यों सर की आँखों का ओपरेशन हुआ है तो कोई भी बच्चा सर को तंग नहीं करेगा सर्जी ओपरेशन में दर्दुआ था नहीं बेटा बस चीटी सी जलती है सर्जी आप हमें पढ़ाओगे क्याते तुम रिटिंग करो और मैं कोपी चेक कर लेता बेटा इसमें से रेड पन कौन सा है ये रेड पन ये वाला में बच्चो ये वास कैसी आरी है ये ये बच्चो ये क्या है दर जी ये आपका पोन है ये क्या है बच्चो दो दिन से बोरियों तुझे पर शेरी कप्ड़े वैसे ही पड़े है कमरे में हााा रख दूंगा पता है तु कि कि क्षा करेगा यह करेंडर देख अब तक जून में ही अच्छा हुआ है, अगस्ट खतम होने को है अगस्ट खतम होने को है? हाँ तो लॉट से केस्ट तो आना है, सुनने के ज़साथी गाना है जब तेरा दर से मुआएंगे, जैने सब तो पाना है तो यह है जुलियावता सबसे स्ट्रोंगे से बना हुआ है इसलिए इसका दाम स्टैंड इरेजर है एंड यह इतना ज्यादा सॉलिड है कि पेपर पर किसी भी तरह के माप को एजिली मिठा सकता है पर यह सची में वर्क कर पाएगा तो इसलिए सबसे पेले पैंचिल वर्टे स्टैंड इरेजर एंड इसको मिठाना तो सच में बहुत एजी था तो सेगेंड बॉल्पेल वर्टे स्टैंड इरेजर खोड़ा जादा रगाना पड़ा आप पर यह भी मिठ गया पड़ आप यह पर्मेंट मारतर यह बड़ी मुश्किल से मिठ हो गया पड़ इसने पेपर को बहुत ही जाना डेमेज कर दिया उच्छे तो फाइनल यह पेंट मार्प अब दर तो इसने इसको इरेज कर दिया तो साब को चैनल को सब्स्क्राइब करना बढ़ेगा जाना जाना बढ़ेगा झाल कर दो लिए कर दोद्क्राइब